Hello students, स्वागत है आप सभी का, एक बार फिट से हमारे इस official YouTube channel में, जिसका नाम है Aswell Solution, मैं चंदन कुमार हाजीर हूँ, आप सभी के सामने अपनी एक और नहीं वीडियो के साथ, so guys, आज की ये नहीं वीडियो हमने आपके लिए इसलिए बनाई है, क्योंकि चाहे second year के students हो, या फिर third year के students हो, या फिर exo students हो, उनके कुछ common questions है, सबसे पहला common question यह है, कि सर हमारा admit card कब आएगा, सबसे बड़ी problem second year के students के लिए है, क्योंकि जो उनकी assignment की date sheet थी, उनकी date sheet के according, 30 तारीक को उनका assignment show होना start हो जाएगा, but अभी still 29 आज हो चुका है, आज 29 तारीक हो गई है, but अ अगर आप देखें, अगर आप अपने student dashboard में प्रिवेश करके देखेंगे, तो आपको अपना admit card download करने का option तो देखेगा, but अभी आप अपना admit card download नहीं कर पाएंगे, क्या है बात, कैसे हम इसको देख सकते हैं, इन सभी सवालों के जवाब, और इसके अलावा भी कुछ और common questions हैं, इन सभी सवालों के जवाब, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, तो जलिए guys, शुरू करते हैं, आज की हम अपनी इस वीडियो को, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने admit card की problems हैं, चाहे second year के हो, या third year के हो, third year वालों को मैं यह कहना चाहूँगा, कि उन दस्तारिक से दस्तारिक के बीच में आपकी date sheet आईए, इसके बाद में आप जब नई date sheet आएगी, तो आपके नए सीरे से फिर आपके exams भी लिये जाएंगे, जैसा कि open book examination होने वाला था, होगा तो open book examination ही, बट आपकी नई date sheet आएगी, तो आपके admit card अभी थोड़े बाद में आएंगे, तो third year के students तो इस बात का ध्यान दे, अब हम बात करते हैं second year के students, तो उनका option आ रहा है, admit card डाउनलोड करने का, बट अभी admit card डाउनलोड नहीं हो रहा है, और उनको अपना admit card कहाँ पर है और कैसे मिल सकता है, आज किस वीडियो में हम यही जानने वाले, तो guys, आपको यहाँ पर करना है continue to website, कहाँ tap करना है, आपको यहाँ पर tap करना है continue to website, आपको इस पर जैसी आप tap करेंगे, तो आपके सामने कुछ options आजाएंगे, जैसे like आता है student dashboard का option आता है, इसके बाद में फिर नीचे आपका assignment based evolution का option आपके सामने, cbcs semester system का आगया, इसके video classes आप कियेगी, placement cell है, तो हमें क्या करना है, हमें अपना यह check करना है कि हमारा admit card आया है कि नहीं आया भी, so यह कुछ questions है, जो पूछ रहे है, second year के students, तो उनके लिए मैं आप कहना चाऊँगा, जैको यह आपका option आ रहा है, dear students, UG admission ticket for assignment based evolution, आपको क्या करना है 2020, click here, आपको इस कि यहाँ पर note, actual roll number starting with 19, अभी यह इसलिए यहाँ पर ऐसा शूर रहा है, क्योंकि पहले first year वालों का आया था, और यहाँ पर एक example दिया गया है, कि आपको भी अपना जो actual roll number है, वो इस format में fill करना है, जैसे 19 लिखा है, यह आपका second year में है, तो 18 लिखा होगा, तो इसके आप इसको जब click करेंगे इस पर, तो आप इस number वाले इस पर आएंगे tap पर, इस पर नमर वाले tap पर आने के बाद, आप देख सकते हैं, यह से for example, में रोको 18 लिखना है, तो पहले 1 पर press करूँगा, मैं rate पर, फिर यह minus का जो निसान दिख रहा है, आपको यहाँ पर, इसके लिख करने के बद आपके सामने यह options आ जाएंगे, okay, I hope आपको समझ में आ गया होगा, इसकेद में यहाँ पर आपको अपना बार कोड फिल करना है, यह आपकी photo के जस्ट उपर दिख जाएगा, यहाँ पर आपको अपना number add करके यह लिखना है, यह number टूट, जितना होगा, इसके फिर आपको login वाले tab पर login करना है, जैसी आप login करेंगे तो आपके सामने कुछ options आएंगे, जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, okay, so आप जैसे ही अपने student dashboard में प्रिवेश करेंगे, तो आपके सामने कुछ various options आजाएंगे, यहाँ पर आपका नाम इसके उपर में, और आपका जो भी rule number है, वो show होने start हो जाएगा, इसके बाद आपको यह option दिख जाता है, यहाँ पर view slash download admission ticket, यह second year के जो students है, यह उनका show होगा, okay, आप देख सकते हैं, बट जब आप इस पर press करोगे, तो अभी यह काम नहीं कर रहा है, क्योंकि आज ही इस पर काम चल रहा है और आज ही आपका जो admit card है, वो आपको download होने को मिल जाएगा, कैसे download करना है मैंने आपको बता दिया, कि आपको यहाँ पर click करना होगा, press करना होगा, view and slash लिख के लिखा हो आएगा, आपके पास में download admission ticket, आप इस पर press करेंगे, आपका admission ticket show हो जाएगा, आपकी details show हो जाएग इसके बाद में आपको यहाँ पर option आ जाता है, लोगाउट का तो आप लोगाउट कर लेंगे, तो यह देख सकता है कि यह आपका नया option यहाँ पर आ चुका है, view and download admission ticket, तो आप यहाँ से उसको download कर सकेंगे, simply कोई मुश्किल नहीं है, बट अभी इस तिल यह काम नहीं कर र मैंने उनको बताया कि उनके अब नई date sheet आएगी, और उस date sheet के according ही उनके exams की date final की जाएगी, चाहे जुलाई के last में हो यह जुलाई में हो ही न, अगस्त में हो, यह देखा जाएगा जब date sheet आएगी, और जब date sheet आएगी तो आपको पता है date sheet के जब exam start होते हैं, तो लगबग पास से दस दिन पहले ही आपका admit card आता है, हो सकता है कि आपके दो से तीन दिन पहले आए, तो आप ज़्यादा चिंता attention लेने की बात नहीं, आप लोगों को अपने exams की त्यारी करनी है, निश्यन तोकर exams की त्यारी कीजिए, जैसी option यह आएगा आप लोगों के लिए, कि आ आप अपना admission ticket download कर सकते हैं, हम आपको बता देंगे, 30-year वाले के students ऐसी आपके दिर्चित आती है, MOOC आता है आप लोगों का, हम आपको उसके बारे में inform कर देंगे, सो गैस मिलते हम अपने अगली वीडियो में, जैहिन, जै भारत!